Class 7th both medium, विषय हिंदी व्याकरण, अध्याय एक, भाषा और व्याकरण, लैंग्वेज एंड ग्रामर। अभ्यास कार्य। क, सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला आपको दिया है, हमारे देश की प्राचीन भाषा है। पहला ऑप्शन दिया है संस्कृत, दूसरा दिया है अंग्रेजी। हमारे देश की प्राचीन प्राचीन भाषा कौन सी है? संस्कृत। सही उत्तर होगा आपका संस्कृत। दूसरा देखिए, रूप के आधार पर भाषा के प्रकार होते हैं। पहला ऑप्शन दिया है पाँच, दूसरा ऑप्शन दिया है दो। सही उत्तर होगा आपका दो। तीसरा देखिए, बालक अपने परिवार से जो भाषा सीखता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं उसे? मातृभाषा, है ना। जो हम अपने घर वालों के साथ घर में रहकर बोलना चालना सीखते हैं उसे क्या कहते हैं? मातृभाषा। अगला दिया है चौथा आपको, भाषा को लिखने का ढंग कहलाता है लिपि। क्या कहलाता है? लिपि। पहला ऑप्शन दिया है आपको लिपि और दूसरा ऑप्शन दिया है व्याकरण। अगला देखिए, दूसरा दिया है आपको, उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। भाषा के रूप को पढ़कर दूसरों के विचार जाने जाते हैं। सही उत्तर होगा आपका लिखित। अगला दिया है दूसरा, उर्दू भाषा है। उर्दू कौन सी भाषा है हमारी? भारतीय भाषा है। सही उत्तर क्या होगा? भारतीय। तीसरा दिया है आपको, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। क्या लिखी जाती है देवनागरी लिपि में? हिंदी। अगला दिया है चौथा, संस्कृत भाषा की लिपि है। कौन सी लिपि होती है संस्कृत भाषा की? देवनागरी। अगला दिया है आपको, भाषा को लिखने का ढंग कहलाता है। लिखने का ढंग क्या कहलाता है? लिपि। अगला दिया है, भाषण भाषा का रूप है, है ना। भाषण हम कैसे देते हैं? बोल कर देते हैं, तो कौन सा रूप हुआ? मौखिक, है ना। भाषा का कौन सा रूप हुआ? मौखिक रूप। अगला दिया है आपको, सही के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। पहला दिया है आपको, लिपि भाषा का ही दूसरा रूप है, गलत।
दूसरा दिया है, लिखित भाषा में वर्णों का प्रयोग किया जाता है, सही। तीसरा दिया है, बोली भाषा का छोटा व क्षेत्रीय रूप है, सही। चौथा दिया है, सभी व्यक्ति भाषा का प्रयोग नहीं करते, गलत। पांचवा दिया है, व्याकरण का संबंध बोली से है, गलत। आगे देखिए, पहला, आगे देखिए आपको दिया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न दिया है आपको, भाषा किसे कहते हैं? अभी आपने ऊपर भी सुना भाषा किसे कहते हैं। देखिए, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के भाव या विचार दूसरों के सामने प्रकट करता है और दूसरों के भाव या विचार समझता है। वह क्या कहलाती है? भाषा। दूसरा दिया है आपको, भाषा के कार्य को सो उदाहरण समझाइए। भाषा का मुख्य कार्य क्या है? विचारों का आदान प्रदान करना, है ना। उदाहरण स्वरूप हम भाषा के माध्यम से ही हमारे सुख और दुख व्यक्त कर सकते हैं। तीसरा देखिए, भाषा के कौन-कौन से रूप है, सो उदाहरण स्पष्ट कीजिए। भाषा के रूप, भाषा विचारों के आदान प्रदान का साधन है, बोलने अथवा लिखने के प्रयोग में लाया जाता है। इस आधार पर भाषा दो रूपों में दृष्टिगोचर होती है। पहला दिया है आपको भाषा का रूप लिखित भाषा, मौखिक भाषा, और दूसरा दिया है लिखित भाषा। मौखिक भाषा देखिए, जब हम अपने भाव या विचार बोलकर प्रकट करते हैं तो यह भाषा का मौखिक रूप होता है, इसे ही मौखिक भाषा कहते हैं। बातचीत, वाद विवाद, भाषण, कोई घटना या कहानी सुनाने में भाषा के इसी रूप का प्रयोग किया जाता है। दूसरा दिया है आपको लिखित भाषा। जो कुछ लिखा और पढ़ा जाता है वह भाषा का लिखित रूप होता है, इसे ही लिखित भाषा कहते हैं। पत्र, लेख, पुस्तक, कहानी, समाचार पत्र पत्रिकाओं आदि में भाषा के इसी रूप का प्रयोग किया जाता है। लिखित भाषा में ध्वनियों के स्थान पर वर्णों या अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, चौथा दिया है आपको, बोली किसे कहते हैं? भाषा जैसे जैसे विकसित होती जाती है वैसे वैसे ही विस्तार हो पाती है तथा उसका क्षेत्र भी बढ़ता जाता है। इस कारण उसमें परिवर्तन आते रहते हैं। ये परिवर्तन किसी अन्य छोटी भाषा को जन्म देते हैं। ये छोटी भाषाएँ बोली कहलाती हैं। हिंदी एक बड़े क्षेत्र में बोली जाती है, परंतु स्थान विशेष के लोग इसे अपने विशेष रूप में बोलते हैं। ब्रज के लोगों द्वारा विशेष रूप दिए जाने पर यह ब्रजभाषा, राजस्थान के लोगों द्वारा राजस्थानी, हरियाणा के लोगों द्वारा हरियाणवी, इसी प्रकार मैथिली तथा अवधी आदि रूप होता है। अगला प्रश्न दिया है आपको पांचवा, लिखित भाषा का क्या महत्व है? लिखित भाषा का महत्व। विश्व का अधिकांश महत्वपूर्ण कार्य लिखित भाषा में ही होता है। भाषा का लिखित रूप सदियों तक बना रहता है। हमारा प्राचीन साहित्य भाषा के लिखित रूप के द्वारा ही सुरक्षित रह सका। यदि भाषा का लिखित रूप न होता तो आज हम अपने प्राचीन साहित्य तथा संस्कृति को जानने तथा अध्ययन से वंचित रह जाते। इसलिए कहा जा सकता है कि भाषा का लिखित रूप स्थायी तथा महत्वपूर्ण होता है। अगला देखिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है छठा, लिपि किसे कहते हैं? भाषा के लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं या भाषा को लिखने का ढंग लिपि कहलाता है। विभिन्न भाषाएँ भिन्न भिन्न प्रकार से लिखी जाती है। कुछ प्रमुख लिपियों के नाम निम्न हैं: देवनागरी लिपि, गुरुमुखी, फारसी लिपि, अरबी लिपि, ब्राह्मी लिपि आदि। संस्कृत, हिंदी तथा मराठी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। उर्दू फारसी लिपि में लिखी जाती है। पंजाबी गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है। अंग्रेजी रोमन लिपि में लिखी जाती है। इसी प्रकार विभिन्न भाषाएँ विभिन्न लिपियों में लिखी जाती है। अगला देखिए, सातवां क्वेश्चन दिया है आपको, व्याकरण किसे कहते हैं, इसके कौन कौन से अंग हैं? उत्तर देखिए, व्याकरण वह शास्त्र है जो हमें किसी भाषा की शुद्धता के नियम सिखाता है। व्याकरण से हम भाषा का शुद्ध बोलना, लिखना और पढ़ना सीखते हैं।
व्याकरण के अंग। व्याकरण का संबंध भाषा से है। किसी भाषा को सीखने के लिए उसकी विभिन्न इकाइयों का अध्ययन किया जाता है। भाषा की मूल इकाई वर्ण है। वर्णों से शब्द तथा शब्दों से वाक्यों की रचना की जाती है। इस प्रकार व्याकरण के तीन अंग माने जाते हैं। पहला है वर्ण विचार। इसके अंतर्गत वर्ण, वर्णों के भेद, उनके उच्चारण तथा संयोग की रीति आदि पर विचार किया जाता है। दूसरा है शब्द विचार। इसके अंतर्गत शब्द के रूप, भेद, महत्व, उनकी उत्पत्ति और रचना आदि पर विचार किया जाता है। तीसरा है वाक्य विचार। इसके अंतर्गत वाक्य भेद, वाक्य विश्लेषण, वाक्य रचना तथा विराम चिन्हों आदि पर विचार किया जाता है। आगे देखिए आपको दिया गया है रचनात्मक कार्य, है ना। रचनात्मक कार्य में पहला दिया है आपको स्पष्ट कीजिए। पहला है भाषा और व्याकरण में संबंध, है ना। आपको क्या बताना है? भाषा और व्याकरण दोनों में संबंध बताना है। भाषा और व्याकरण में संबंध। व्याकरण भाषा को निश्चित सीमा में बांधता है। समय के साथ साथ भाषा परिवर्तन को प्राप्त होती रहती है। व्याकरण इस परिवर्तन की समीक्षा करता है तथा उसके लिए नियमों की रचना करता है। व्याकरण भाषा की शुद्ध अशुद्धता दूर कर उसे नवीन व संवरा हुआ रूप प्रदान करता है। अगला दिया है आपको रचनात्मक कार्य में मातृभाषा, है ना। अभी हमने पढ़ा था मातृभाषा और राष्ट्रभाषा। मातृभाषा, बालक अपने परिवार या माता से जो भाषा सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। उसके बाद अगला दिया है आपको राष्ट्रभाषा। कोई भाषा विकसित होते होते जब इस स्थिति में पहुंच जाती है कि संपूर्ण राष्ट्र के अधिकांश लोग दैनिक जीवन में उसका व्यवहार करने लगते हैं तो वह भाषा राष्ट्रभाषा का स्थान ले लेती है। अगला दिया है वर्ण विचार। अभी हमने व्याकरण के अंग पढ़े थे, तब हमने पढ़ा था वर्ण विचार। इसके अंतर्गत वर्ण, वर्णों के भेद, उनके उच्चारण तथा संयोग की रीति आदि पर विचार किया जाता है। अगला दिया है आपको पांचवा शब्द विचार। इसके अंतर्गत शब्द के रूप, भेद, महत्व, उनकी उत्पत्ति और रचना आदि पर विचार किया जाता है। छठा है वाक्य विचार। इसके अंतर्गत वाक्य भेद, वाक्य विश्लेषण, वाक्य रचना तथा विराम चिन्ह आदि पर विचार किया जाता है।
आपका यहाँ व्याकरण का पाठ-1 समाप्त होता है। आप लोग इसे अपनी फेयर कॉपी में लिखेंगे और याद करेंगे। धन्यवाद।